Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। आज हम देखेंगे राज्य विधानमंडल में सत्र किस तरीके से आहूत होते हैं, क्या-क्या उसके लिए constitution में पूरा प्रोसीजर बताया गया है। इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पीठासीन अधिकारी क्या होते हैं और क्या-क्या उनके काम होते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लेना, वीडियो अगर देखें और अच्छा लगे तो Like Share करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो देखते हैं राज्य विधानमंडल का सत्र में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। आहूत करना मतलब बुलाना। राज्य विधानमंडल के प्रत्येक सदन को राज्यपाल समय समय पर बैठक बुलावा भेजता रहता है। कौन भेजता है? राज्य विधानमंडल के प्रत्येक सदन को राज्यपाल करता है। कौन बैठक बुलाता है? अगर हम संसद की बात करें तो कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। और अगर हम राज्य की बात करते हैं तो राज्यपाल समय समय पर बैठकों को बुलावा भेजता है। दोनों सत्रों के बीच छह माह से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। जो दो सत्र होंगे, जनरली हम बात करते हैं तीन सत्र होते हैं, तो उन तीन सत्रों में जो दो सत्र होंगे उनमें बैठक में छह महीने से ज़्यादा समय नहीं होना चाहिए। ये एग्जाम में मैं इस टॉपिक को बहुत डिटेल में इसलिए नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने जब संसद पढ़ाया था आपको, मैंने एक एक पॉइंट उसमें क्लियर किया हुआ है। तो जिन लोगों ने उस videos को नहीं देखा है आप उनको ज़रा एक बार समझ लेंगे तो आपको राज्य विधानमंडल का सत्र पूरा ऐसे ही समझ में आ जाएगा। और जितना भी ये मैटर है मैं M Laxmikant सर की बुक से लेती हूँ। जो लोग मुझसे पीडीएफ के लिए जुड़ना चाहते हैं वो pkeducationcore के नाम से टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। राज्य विधानमंडल को एक वर्ष में कम से कम दो बार तो मिलना ही चाहिए। ये पॉइंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि विधानमंडल को वर्ष में कम से कम कितनी बार मिलना चाहिए, तो कम से कम राज्य विधानमंडल को कम से कम दो बार तो मिलना ही चाहिए। एक सत्र में विधानमंडल की कई बैठकें हो सकती हैं। और ये भी बात इंपॉर्टेंट है कि राज्यपाल समय समय पर किसे बुलावा देता है, तो राज्य के विधानमंडल के दोनों सदनों को देता है अगर वहां पर द्विसदनीय व्यवस्था है, विधानसभा और विधान परिषद। अब अगर बात करें स्थगन की, अगर बात करते हैं स्थगन कैसे हो सकता है, बैठक को किसी समय विशेष के लिए स्थगित किया जा सकता है, किसी विशेष समय तक के लिए कर दिया कि दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, इस तरीके से भी किया जा सकता है। यह समय घंटों में भी हो सकता है, दिनों में भी हो सकता है और हफ्तों में भी हो सकता है। अनिश्चित काल के स्थगन का मतलब यह होता है कि चालू सत्र को, जो सत्र चल रहा है उसको अनिश्चित काल तक के लिए समाप्त कर देना, मतलब पता ही नहीं कि दोबारा सत्र कब उठे, कब बैठेगा। इन दोनों तरह के स्थगन का अधिकार सदन के पीठासीन अधिकारी को है। अब मैं पीठासीन अधिकारी आपको नहीं बताऊंगी, पिछले वीडियो में मैंने बताया है, आप उसमें जाएं और देखें कि पीठासीन अधिकारी क्या होते हैं। सत्रावसान की अगर हम बात करें तो पीठासीन अधिकारी अध्यक्ष या सभापति कार्य संपन्न होने पर सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगन की घोषणा कर सकते हैं। यही पीठासीन अधिकारी जो हैं यही कर सकते हैं कि सत्र कब तक जो रहेगा वो स्थगित रहेगा। इसके कुछ दिन बाद राष्ट्रपति सत्रावसान की अधिसूचना जारी करता है। हालांकि सत्र के बीच में भी राज्यपाल सत्रावसान की घोषणा कर सकता है। देखिए, अगर मैं बात करूं यहाँ पर राष्ट्रपति लिखा हुआ है, अगर ये राज्य के बारे में बात करी जाएगी तो यहाँ पर राज्यपाल होगा। राज्यपाल सत्रावसान की घोषणा कर सकता है। स्थगन के विपरीत सत्रावसान सदन में सदन के सत्र को समाप्त करता है। स्थगन के विपरीत क्या होता है? सत्रावसान जो होता है वो सदन के सत्र को ही समाप्त कर देता है, मतलब अब वो विघटित हो जाएगा एक तरीके का। विघटन की बात अगर देखते हैं, विघटन में क्या है, एक स्थायी सदन होने के नाते विधान परिषद जो होती है वो कभी भी विघटित नहीं होती है, लेकिन विधानसभा विघटित होती है। जैसे कि संसद में है, लोकसभा विघटित होती है, राज्यसभा विघटित नहीं होती है। तो लोकसभा का जो कार्यकाल है वो पाँच साल का होता है, विधानसभा का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का होता है। इनका कार्यकाल नहीं डिसाइड होता है, इनमें सदस्य हर दूसरे साल में वह एक थर्ड वन थर्ड के हिसाब से निकलते जाते हैं। लेकिन जिन राज्यों में विधान परिषद नहीं है वहां पर केवल एक ही सत्र होता है, जो लोकसभा है वो सॉरी जो विधानसभा है वो विघटित हो सकती है। आप हमें बताएंगे कितने राज्यों में विधान परिषद है। सत्रावसान के विपरीत विघटन से वर्तमान सदन का कार्यकाल समाप्त हो जाता है और चुनाव के बाद नए सदन का गठन किया जाता है। विधानसभा के विपरीत विधानसभा के विघटित होने पर विधेयकों के खारिज होने को इस प्रकार से समझ सकते हैं। कौन से विधेयक अगर अटके हुए हैं तो वो किस तरीके से समझेंगे, वो खारिज होंगे और कौन से नहीं होंगे। ये मैंने आपको पूरा जब बताया था संसद के बारे में तब बताया था पूरा, यहाँ पर भी आप एक बार देख लें। देखिए, विधानसभा से लंबित विधेयक समाप्त हो जाता है। अगर कोई विधेयक विधानसभा में लंबित है तो ये समाप्त हो जाएगा, चाहे वह मूल रूप से विधानसभा द्वारा प्रारंभ क्यों न किया गया हो, फिर इसे विधान परिषद द्वारा भेजा गया हो। विधानसभा द्वारा यह पारित विधेयक लेकिन विधान परिषद में हो, ऐसा विधेयक जो विधान परिषद में लंबित हो लेकिन विधानसभा के द्वारा पारित ना हो, वो खारिज नहीं किया जा सकता है। ऐसा विधेयक जो विधानसभा द्वारा पारित हो एक सदनी विधानमंडल वाले राज्य में, या दोनों सदनों द्वारा पारित हो बहुसदनीय व्यवस्था वाले राज्य में, लेकिन राज्यपाल या राष्ट्रपति की स्वीकृति के कारण रुका हुआ हो, खारिज नहीं किया जा सकता है। ऐसा विधेयक जो संविधान द्वारा पारित हो, जहां पर एक सदन की या दो सदन की बात करें, लेकिन राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार के लिए लौटाया गया हो, वो भी समाप्त नहीं किया जाएगा। अब देखते हैं कोरम क्या होता है। कोरम मैंने आपको बताया था कि सदन में जितने लोग होते हैं एक बटे दस हिस्सा तो उपस्थित होना चाहिए, या फिर दस सदस्य कम से कम हो वहां पर पीठासीन अधिकारी को मिलाकर।
या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। अगर सदन में कोरम पूरा नहीं होता है या इसे गणपूर्ति भी कहते हैं, नहीं होता है, तो पीठासीन अधिकारी का ये कर्तव्य होता है कि वह सदन में को स्थगित करे और कोरम पूरा होने तक सदन को रोक दे, वहाँ की जो भी कार्रवाई है उसको वो रोक दे। अब एक बटे दस सदस्य भी अगर पूरे नहीं होंगे तो काम क्या मतलब है कोई विधेयक या किसी चीज़ का। सदन का मतदान की देख लेते हैं। किसी भी सदन की बैठक में सभी मामलों को उपस्थित सदस्यों के बहुमत के आधार पर तय किया जाता है और इसमें पीठासीन पांच अधिकारी का मत सम्मिलित नहीं होता है। केवल कुछ मामले जिन्हें विशेष रूप से संविधान में तय किया गया है, जैसे कि विधानसभा अध्यक्ष को हटाना या विधान परिषद के सभापति को हटाना। इसमें सामान्य बहुमत की बजाय विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कौन से बहुमत की आवश्यकता होती है, इसमें विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। विशेष बहुमत मैंने आपको पुराने videos में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जाकर वहां पर देख सकते हैं। पीठासीन अधिकारी विधानसभा अध्यक्ष या विधान परिषद के मामले में सभापति होते हैं, पहले मामले में मत नहीं दे सकते, लेकिन मत जब बराबर होंगे तो फिर वो अपना निर्णायक मत दे सकते हैं। विधानमंडल में अगर भाषा की बात करें, संविधान विधानमंडल में कामकाज संपन्न कराने के लिए कार्यालयी भाषा या उस राज्य के हिंदी अथवा अंग्रेजी को घोषणा करता है। हालांकि पीठासीन अधिकारी किसी सदस्य को अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने की अनुमति भी दे देता है। वो कहता है कि अपनी मातृभाषा में आप संबोधित कर सकते हैं। राज्य विधानमंडल यह निर्णय लेने को स्वतंत्र है कि सदन में अंग्रेजी भाषा को जारी रखा जाए या ऐसा संविधान के प्रारंभ होने के 15 वर्ष बाद 1965 से तक के लिए कर सकता है। हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा के मामले में यह समय सीमा 25 वर्ष है, क्योंकि यहाँ पर आधिकारिक भाषा ज़्यादातर अंग्रेजी ही है। और अरुणाचल प्रदेश, गोवा और मिजोरम के मामले में यह 40 वर्ष के लिए है। अब जो मंत्री और महाधिवक्ता होते हैं उनके क्या-क्या अधिकार हैं ये भी देख लेते हैं। सदन का नेता होने के नाते प्रत्येक मंत्री एवं महाधिवक्ता को यह अधिकार है कि वह सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है, बोल सकता है। सदन में संबंध जो जिस समिति से वो संबंध संबंधित है उस समिति के लिए वह सदस्य के रूप में नामित है, उसमें वोट देने के अधिकार के बिना भी वह भाग ले सकता है। संविधान के इस उपबंध के लिए दो कारण हैं। एक मंत्री उस सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है जिसका वह सदस्य नहीं है। एक मंत्री जो सदन का सदस्य नहीं है दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है। तो ये मैंने आपको पूरा वीडियो था जो मैंने आपको बताया इसमें क्या-क्या महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो आप विधानमंडल सत्र में उपयोग होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लेना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।